Hello people, hope you all are doing well. आज हम लोग एक बहुत ही important case law discuss करने वाले हैं जिसका नाम है Powell versus Lee ये case law था acceptance के बारे में specifically कहा जाए तो acceptance should be given by the offer यारि कि जो acceptance है किसी भी offer की वो कौन देगा वो obvious ही बाते सहमती कौन देगा offer offer कौन होता है जिसको offer किया जाता है हम पहले एक ये चीज़ भी revise कर लेते हैं कि offerer और offer कौन होते हैं offerer वो होता है चो offer करता है ठीक है who gives the offer in case you have any confusion in it और offer कौन होता है to whom offer is given जिसको offer दिया जाता है तो हमकि जल्दी से note कर लो ताकि कोई confusion ना रहे इस केस law में ठीक है I hope समझ में आ गया कि offerer कौन होता है offer कौन होता है अब इस case में ये कहा गया कि जो acceptance है offer की वो कौन होकूक किस की तरफ से होनी चाहिए offer की तरफ से होनी चाहिए facts देखते है Powell applied for a job as headmaster Powell ने as a headmaster के लिए job पे applied किया ठीक है one of the school managers job पे applied किया का ये मतलब है कि उसने interview दिया in a certain school ठीक है one of the school managers in the selection board selection board में कोई एक school manager था outside the authority now this is important selection board में वो था अदमी लेकिन outside the authority उसको कोई authority नहीं थी ये बताने कि पावल select किया गया है interview में या नहीं select किया गया है तो main जो हमारी बात है कि he was outside the authority ठीक है he was outside the authority told पावल he was selected उसने क्या कि उसने बता दिया कि पावल तुम select हो गया हो खुश हो जो भई अब पावल खुश हो गया बाद में क्या होता है जो selection board थी the board later appointed someone else बाद में जो board थी उसने किसी और को appoint कर लिया बताया किस ने था जो की authority में नहीं था ठीक है बाद में जब selection board ने किसी और को appoint कर लिया तो पावल ने case हो दिया पावल ने कहा कि पहले मुझे इन्होंने select किया उसके बाद इन्होंने breach of contract करते हुए किसी दूसरे को select कर लिया यह issue था इस case का कि पहले इन्होंने मुझे select किया मुझे इन्ही के एक आत्मी ने बताया कि इन्होंने मुझे select किया है और उसके बाद इन्होंने किसी दूसरे को select कर लिया मेरी जगा अब court में यह कहा गया कि here the acceptance was not given by the offering कि यहां पर जो acceptance थी यानि कि जो offer तुमने दिया था कि मैं आपके school में as a headmaster join करना चाहता हूँ किसको offer दिया था selection board को offer दिया था उस selection board ने तुमसे नहीं कहा था कि हाँ I accept this offer and you can join as a headmaster यह किसी दूसरे व्यक्ती ने कहा था जो कि जिसको authority नहीं थी इस बात की कि कौन select हो रहा है और कौन select नहीं हो रहा है यह बता देगी उस व्यक्ती ने बताया था तो acceptance किसको दिनी चाहिए थी offer हो दिनी چाहिए कि acceptance offer नहीं दी यानि कि जो board था acceptance उसने नहीं दी थी so it is not a valid contract जब भी acceptance offer के तरफ से नहीं आ रही होती है किसी दूसरे व्यक्ति किसी third person की तरफ से आ रही होती है तो हम गहेंगी कि वो एक valid contract नहीं है बहुत ही simple सा case था I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा जितना simple है उतना ही ज्यादा important है ठीक है so it is very important to write case laws also in your examination paper it just it just adds some beautification to your answer also ठीक है और जो आपका examiner होता है जो copies चेक को रहोता है उससे भी देखने है बहुत जादा अच्छा लगता है so you can write this case and I hope आप लोगों को समझ में आ गया है फिर भी अगर कोई problem हो तो please let me know in the comment section और अगर आप लोग किसी topic पर video देखता चाहते तो वो भी please मुझी जरूर बतायेगा thank you so much